नमस्कार, मैं मुमताज अब्दुल लड़का और आप देख रहे हैं TV dvapara। आज की सबसे बड़ी खबर, बांग्लादेश में ISKCON धर्मगुरु चिन्मय प्रभु की गिरफ्तारी ने भारत में आक्रोश फैला दिया है। यह मामला सिर्फ एक गिरफ्तारी का नहीं है, यह सवाल है धार्मिक स्वतंत्र का, यह सवाल है मानवाधिकारों का। क्या बांग्लादेश में अब सच और न्याय की आवाज उठाना अपराध बन चुका है? चलिए इस पूरे मामले की परत दर परत पड़ताल करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इस गिरफ्तारी के पीछे की असली कहानी क्या है। बांग्लादेश के गाजीपुर जिले से यह खबर आई है, जहां ISKCON धर्मगुरु चिन्मय प्रभु को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। आरोप है कि उन्होंने कथित तौर पर सांप्रदायिक तनाव फैलाने की कोशिश की। लेकिन सवाल यह है, क्या चिन्मय प्रभु का अपराध केवल यह है कि उन्होंने अपने समुदाय की सुरक्षा और धार्मिक स्वतंत्रता की मांग की? चिन्मय प्रभु, जो बांग्लादेश में ISKCON के सबसे प्रमुख धर्मगुरुओं में से एक है, अपने शांतिपूर्ण और धार्मिक प्रवचनों के लिए जाने जाते हैं। लेकिन उनकी गिरफ्तारी ने न सिर्फ बांग्लादेश बल्कि भारत और पूरी दुनिया में सनातन धर्म के अनुयायियों को झकझोर दिया है। अब आपको बताते हैं कि मामला क्या है। चिन्मय प्रभु ने हाल ही में बांग्लादेश में हिंदू समुदाय के अधिकारों और उनकी सुरक्षा को लेकर एक बयान दिया था। उन्होंने धार्मिक असहिष्णुता और अल्पसंख्यकों पर हो रहे हमलों के खिलाफ आवाज उठाई और बदले में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इस मामले पर भारत ने कड़ी ऐतराज जताया है। विदेश मंत्रालय ने साफ शब्दों में कहा है कि बांग्लादेश में धार्मिक अल्पसंख्यकों के खिलाफ हो रहे भेदभाव और अत्याचार को रोका जाए। और यह सिर्फ भारत सरकार की प्रतिक्रिया नहीं है, सोशल मीडिया पर भी लोग खुलकर विरोध कर रहे हैं। ट्विटर पर फ्री चिन्मय प्रभु ट्रेंड कर रहा है। लेकिन क्या यह विरोध बांग्लादेश सरकार को झकझोर पाएगा? क्या चिन्मय प्रभु को न्याय मिलेगा? यह सवाल आज हर सनातन धर्मावलंबी के मन में है। अब आपको दिखाते हैं कि बांग्लादेश में हिंदू अल्पसंख्यकों की स्थिति क्या है। हाल के वर्षों में हिंदू मंदिरों पर हमले, मूर्तियों को तोड़ने की घटनाएं और धार्मिक आयोजनों में बाधाएं आम हो गई है।
और इस बार एक धर्मगुरु को जेल में डाल दिया गया। क्या यह एक सोची समझी रणनीति है? क्या यह हिंदू समुदाय की आवाज को दबाने का प्रयास है? यह सिर्फ बांग्लादेश के हिंदुओं का सवाल नहीं है, यह पूरी दुनिया में मानवाधिकार और धार्मिक स्वतंत्रता का सवाल है। क्या आज के दौर में भी किसी धर्म विशेष के लोगों को इस तरह प्रताड़ित किया जाएगा? क्या यह बांग्लादेश की धर्मनिरपेक्ष छवि पर सवाल नहीं उठाता? सोचिए, एक तरफ मंदिरों पर हमले करने वाले लोग खुलेआम घूम रहे हैं और दूसरी तरफ एक शांतिपूर्ण धर्मगुरु जेल में है। ये बांग्लादेश के कानून व्यवस्था और न्याय प्रणाली पर गंभीर सवाल खड़े करता है। सोचिए, ये दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र भारत के पड़ोसी देश की वो तस्वीर है। बांग्लादेश में हिंदू मंदिरों को तोड़ना, मासूमों पर हमले करना और अब एक धर्मगुरु को जेल में डाल देना, क्या ये धर्मनिरपेक्षता के दावे का मजाक नहीं उड़ाता? चिन्मय प्रभु की गिरफ्तारी सिर्फ एक व्यक्ति की नहीं, बल्कि हिंदू समाज की आवाज को दबाने की कोशिश है। लेकिन याद रखिए, सनातन धर्म हजारों सालों से हर चुनौती के बाद और मजबूत होकर खड़ा हुआ है। क्या आज बांग्लादेश में सच बोलना अपराध हो गया है? क्या हिंदू समाज के अधिकारों की मांग करना सांप्रदायिक तनाव फैलाना है? यह गिरफ्तारी दिखाती है कि बांग्लादेश में अल्पसंख्यकों की स्थिति कितनी खराब है। और यह सवाल उठता है, क्या बांग्लादेश सरकार अपनी धरती पर धार्मिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करने में असफल हो चुकी है? भारत को अब इस मामले में सख्त रुख अपनाना होगा। हम भारत सरकार से अपील करते हैं कि बांग्लादेश के इन दोहरे मापदंडों पर सवाल उठाए और अगर बांग्लादेश को हमारे समर्थन की दरकार है तो पहले उन्हें अपनी जमीन पर धार्मिक अल्पसंख्यकों को न्याय दिलाना होगा। तो यह था आज का सबसे बड़ा मुद्दा। बांग्लादेश में हिंदुओं की स्थिति को सुधारने के लिए केवल आवाज उठाने की जरूरत नहीं है, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दबाव बनाने की भी। चिन्मय प्रभु की गिरफ्तारी न केवल सनातन धर्म के अनुयायियों की भावनाओं को आहत करती है, बल्कि ये मानवता और न्याय की परिभाषा पर भी सवाल खड़ा करती है। हम उम्मीद करते हैं कि बांग्लादेश सरकार जल्द ही इस मामले में न्याय करेगी। आप देख रहे हैं TV DVAPARA और मैं हूं मुमताज अब्दुल लड़का। इस मुद्दे पर आप अपनी राय कमेंट्स के माध्यम से हम तक जरूर पहुंचाएं। धन्यवाद।
TV DVAPARA संभवामी युगे युगे। अगर ये प्रोग्राम आपको अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। TV DVAPARA के प्रोग्राम्स को हमेशा देखने के लिए सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं।